बच्चों ई 308 पावर सिस्टम 3rd के अंतरगत हम टैरिफ वाले अध्याय का अध्याय कर रहे हैं इसमें एक आपको आठ प्रकार के टैरिफ बताये थे उसमें से एक सरम टैरिफ जिसे कहते हैं सिंपल टैरिफ उसके बारे में हमने पिछले वीडियो में अध्याय किया थे अब उसी के कंटिनेशन में आगे के हम तीन और टैरिफ के प्रकार आज पढ़ेंगे और बचे हुए जो है वो अगले वीडियो में दिखाए जैंगे तो उसी कंटिनेशन में ये काम चल रहे हैं आप इसको समझने का प्रयास करें तो जो दूसरा टैरिफ है वो होता है फ्लै डिमांड ड्रेट टैरिफ जब हमने टैरिफ के नाम लिखाए थे तो उसमें भी इसका जिक्र था हिंदी में कहते हैं समय के मांगदर टैरिफ ये बहुत ही सिंपल टैरिफ है जो आपको एक जनरल इक्वेशन लिखाए गए कि एकल टू सी एक्स प्लस डीवाई प्लस एफ सी एक्स प्लस दीवाई प्लस एफ तो उसमें एक्स जो है मैक्जिमांड थी वाई एनरजी कंजीम थी और जो जो सी है वो cost पर kilowatt थी D कॉस्ट पर kilowatt hour थी यानि per unit cost थी और F उसमें fix charges थी तो इसी जो general form है उसमें से जो flat demand rate होती है उसमें सिर्फ A ही component दिनूज होता है यानि A is equal to CX तो X जो है वो maximum demand है या जो demand वो भुकता द्वारा यूज की गई है और C जो है वो है cost of उसकी जो अधिक्तम मांग की दर जो जो भी निल्दारिक की गई है 100 रुपए 1.500 रुपए तो ये बहुत ही simple tariff है इसमें जो total billty का bill आएगा जो भी मन्त जो भी आपके billing cycle है एक महिने है ये दो महिने है जैसी भी इस्तिति है सामाने तया घरिल उभुकताओं के bill दो महिने में एक बार आते हैं और commercial उभुकताओं के bill हर महिने आते हैं तो जो भी billing cycle है उसमें total bill जो होगा उसमें सिर्फ एक component होगा जो maximum demand आप यूज करें इसमें energy note करने की जरुद नहीं करते हैं इसमें सिर्फ जितना आपका लोड है उसको उस rate से बुना करके हम total billing amount को ग्याद कर सकते हैं तो simple तो है लेकिन इसमें आप देखते हैं कि जैसे जैसे आप इसमें मतलब यूज करते जाएं यह इसका total bill जो है वो तो उसमें तो बड़त नहीं होगी लेकिन जैसे जैसे आप यूज करेंगे वैसे वैसे इसकी per unit cost कम होती जाएगी यानि माली की हमने एक ही दिन इसको यूज किया तो भी उतने ही पैसे लगने और 30 दिन तक हम यूज करते रहे तो भी उतने ही पैसे लगने तो इसमें सबसे खराब बात यह है कि यह बिजली की बचत को प्रोटसाहित नहीं करता है यह इस बात के लिए हमें प्रिरित नहीं दरता है कि हम बिजली की बचत करें सामानित यह ऐसी जिए पर लगा जाता है जैसे ट्रैफिक की लाइट्स लगी होती है हर चौराय पर शहरों के अंदर तो वहां पर लगा जाते हैं स्ट्रीट लाइट में लगा जाते हैं क्योंकि उसमें पता होता है उनको कि बारा घंटे को चन्री गैनल के ट्रै establishmentmos syनल Ball डगंबद 24 गंडे चल ले तो उसी हिसांद से वो रेट टै करना होता है अलक है मीटर करने की मिटर की लेने की कि उसका फिर भिल बिल बताने की जरूरती पड़ती सिर्फ वो पहले से लोड किया हुआ होता है उस लोड को जो रेट है उससे घुना करके और जो बिल है वो जन्रेट हो जाता है और उनको दे दिया जाता है तो यह सिंपल जरूर है लेकिन इस में हैं जैसा मैंने आपको बताया कि एक तो इस बात के निए बिल्कुल भी प्रेड़ित नहीं करता है कि आप बिजली की बचत करें कहीं पर हम शुरू में तो कर सकते हैं जैसे कोई लेंप अगर भा लिए पचास वाट बिजली कंसूम कर रहा है उसके पर दस वाट को बिजली कं लापरवा यह नीती बनाती है पहले अग्रीकल्चर सेक्टर में भी यही नीती लागू थी समर्सेविल पंप गाउं में लगे हुए थे उसमें पर किलोवाट के हिसाब से ही बिजली के चार जाता है अलग से मिटर लगानी जड़ोत नहीं थी क्यूंकि गाउं में इतने मि मिटर की इंडिंग ले सकें तो उसमें पर किलोवाट रेट फिक्स की हुई थी जितने भी एच्पी का उसने पंप लगा दिया उस हिसाब से पर किलोवाट रेट जो है पहले से तह थी उससे गुणा करके और उसके मिटर के बिल आ जाते थे तो यह देखा यह गया कि चाहे उसको जरूरत है या नहीं है उसको लगातार पंप चलाता रहता है क्योंकि उसको लगता था कि बिजली के पैसे तो जितने मुझे देने थे उतने में दे चुका है अब मैं चलाओं या नहीं चलाओं पैसे तो उतनी लगने है तो आदमी जो है उसको लगातार चलाता रहा उससे नुक्सान यह हुआ है कि जमीन के अंदर पानी का इस तर भी बहुत तेजी से गिरने लग तो अब यह दिरे-दिरे से इस पॉलिसी को खतम किया जा रहा है और इस तरह के बिल जो है जेनरेशन अब दिरे-दिर मीटे रीडर भी बढ़ते जा रहे हैं पहले हर गाओं में मीटे रीडिंग ही नहीं हो पाती थी तो तब यह विवस्ता चलती थी समयकित मांगदर है तो इसमें क्या होता है जितना आप यूज़ करते जाएंगे यूज़ बढ़ता जाएगा उतना पर यूनिट रेट जो है वो कम होती जाएगी सोब यह बात है हम थी दूँआ को फी यूज़ करेंगे तो यह सब्सक्राइब स्फमिल स्थेंगे यूज़ करेंगे पूंसे के मामले में तो फिक्स है कि य exec पकी मोड़ा दस है मोड़ा रखाल नकिर्दधर 20 More सब्सक्राइब यह करते हैं उस तरह करते हैं benedy हम भी अगर हमें इस विवस्ता को लागु करना चाहें तो वहाँ आमें maximum demand meter लगाने पड़ेगे तो इसमें maximum demand के पढ़ेंगे और उसकी नोट करने पढ़ेंगी मैंने आपको पहले ही बताया था जो पिछले आध्याय में पढ़ा था यह जो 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 विजली किलोवाट में हमने यूज किये तो यह तो हम पिछली बार पहले पढ़ चुके हैं तो यह मैंने आपको बताया कि फ्रेट डिमांड रेट आसान है सिंपल है लेकिन इसमें जो कमी है तो यह है कि यह बिजली की बचत को प्रोप साहिद नहीं करती है अब नेक्स जो है इसमें स्टेट मीटर रेट टैरिफ सरल मीटर दर टैरिफ जातर हम देखते हैं कि यह घरेलू गोगताओं के लिए हलाकि हमारे राइस्थान में तो इस तरह का नहीं कर रखा है लेकिन कई राज्यों में इस तरह की विरस्ता का रखी है इसमें जो जो हमने देखी थी उसमें एक ही कंपोनेंट इसका काम में आता है एस इकल टू डी इत्लिक वाहिः यानि आप कितने यूनिट उसने कंजूम किये उससे जो भी रेट होती इसको बुना करता में तो जो भी रेट है उसको आपने कितने यूनिट कंस्यूम किये उससे गुना करना है और आपका बिजली का बिल आ जाएगा या यो भी आपकी बिलिक साइकल है उतने समय का एक महिने ये दो महिने का बिल आ जाएगा अब इसमें दिक्कत ये आती है कि यू जो कम बिजली यूज करते हैं उनके भी उसी दर से मित्री होती है future. कुंध जादा मेंधी यूज करते हैं जैदा शमपन लोग हैं उनके उसी दर 1751 होती है जानि एक ही डेट में बिजली गरीब आदमीं मिलती है और अमीर अदमी पिन लेते हैं तो बहुत और सकता है तो ऑससे गरीब यूनिट के जाएँ उसकी युनिट को और कम किया सकता हैं इसलिए इसको बूझ फूम करेंगां रिज आना मेंदा इस सांधाल करेंavat उसको बुना करके और बिल जो है जनरेट हुए दूसरे समस्य है इसमें यह होती है कि जो आदमी बिजली बिल्कुल यूज नहीं की किसी ने तो उसका बिल तो शूने आ जाएगा क्योंकि उसकी यूनिट्स कुछ होंगी नहीं तो उसका बिल जो है यह भी गलत है क्योंकि जैसे आप किसी किराय के मकान में रह रहे हैं तो किराया तो मिनीमम आप रहो या नहीं रहो या पांस दिन रहो या पचास दिन रहो तो किराया तो महीने का उतना फिक्स होना चाहिए बिजली पानी के पैसे कम जादा हो सकते हैं तो इसी तरीके से इसमें है कि अगर आप ब ज्यादा दिक्कत हो जाएगी जो लोग पूरे समय रह रहे हैं तो उससे क्या होता है कि यह इस चीज के लिए भी लोगों को प्रेडित करता है कि विजली की चोरी करें मीटर को बंद कर दें तो उसका बिल तो बहुत कमाएगा फिक्स चार्ज को लगना नहीं तो वो जो अच्छी है कि विजली की चोरी को भी तो यह मैंने आपको बता है यह अपने यहां पर नहीं अभी लागू है लेकिन कई राज्यों में इस तरह की विवस्ता है कि एक ही रेट से जो विजली के बिल जनरेट होते हैं गरीब आद भी हो अपनी राज्यों ज्यादा बिल्टी करें कम यूज करें इसके रेट एक ही होते हैं अब नेक्स जो है वह ब्लॉक मीटर रेट यह विवस्ता हमारे यहां पर रागू है इसमें क्यों ब्लॉक्स बनेवी होते हैं जीरों से 50 उनिट तक की एक रेट पचास से 200 तक की दूसरी रेट और 200 से अधिकी हैं अलग व्यवस्ता कर सकती है अगर 2 मीने का दिल है तो इस तरीके से लिए ब्लॉक के लिए रेट खोला हैं चौनहीं है फरेट यह सुद्वर द्रों पहले तो क्या होता था कि जो विजली कंपनिया हैं वो लोगों को पेरित करती थी कि वो ज्यादा ज्यादा विजली को यूज करें तो उल्टा होता था कि जो आदमी कम विजली यूज करते थे उनके रेट ज्यादा होती थी यानि विजली कम यूज कर रहे हैं तो पर यूनि भी हमारे यहां लोगों की पेइंक के साफ से इसको बिल्बुल्रिवस किया हुआ है कि रिवर्स किस तरह से किया हुआ है कि शुरू के जैसे बृट के लिए बिजली की रेट कम होगी छीप हला Courtney racism यहादा होगी हुए ट्रेंट से गलें खर thärी जोर्ण देश में लोड फेक्टर बढ़ाने की प्रॉब्लम नहीं है तो अभी इसके सखी है विजली की तो कमी है तो जब हमारा देश इस इस इस्तिती में आ जाएगा कि सर्प्लस बिजली है और हम में भी प्रांट्स का लोड फेक्टर बढ़ाना है तो हो सकता है कि हमारे अभी जो सब्सक्राइब छेंट सब्सक्राइब तो 0 college वگले सब्सक्राइब प्रता की आता सब्सक्राइब तो उसके कम रेट से बिजली का बिलाएगा, अगर मालीजे वो 50 से ज्यादा यूनिट बिजली खर्च करता है, तो 50 यूनिट तक कर तो उसी रेट से होगा, और 51 से लेके और जितने भी मालीजे उसमें 1500 यूनिट खर्च किये, तो अगले 100 यूनिट का रेट बढ़ी हुए द तरिफ है और इसमें ब्लॉक्स बनाईव होते हैं, उन ब्लॉक्स के अधार पर बिजली की रेट को अलगला किया जाता है, तो आज हमें तीन तरिफ पढ़ें, तीन लिकुल आसान है, फ्लैट डिमांड रेट, स्टेट मीटर रेट और ब्लॉक मीटर रेट आगे के टेरिफ जो है, वो हम अगले वीडियो में पढ़ेगे, आपको बहुत बहुत धन्यवाद